संसार बहुत भ्रमित करता है। ईश्वर तक पहुंचने की राह का सबसे बड़ा रोड़ा है तर्क विचार। ज्यादा तर्क विचार चित्त को भ्रमित करता है। भक्त को विश्वास होना चाहिए कि पहले ईश्वर है, फिर संसार। लेकिन मन तो संसार में ही उलझा रहता है। अगर ईश्वर का एहसास हो जाए तो संसार को सहज ही समझा जा सकता है। किंतु यदि संसार को समझने में चित्त उलझ गया तो ईश्वर के प्रति आस्था भ्रमित होने लगती है। शायद इसीलिए ऋषियों ने वाल्मीकि को मरा मरा जपने का उपदेश दिया होगा। इस बात में भी गहरा अर्थ छिपा है। म का अर्थ है ईश्वर और रा का अर्थ है संसार, अर्थात पहले ईश्वर फिर संसार। इसीलिए दिल से ईश्वर को पुकारना चाहिए। ईश्वर के सच्चे प्रेम की आस्था तो तर्क विचार से परे होती है। भक्त को किसी भी प्रकार से अपने मन से संसार को निकालकर ईश्वर को बसा लेना चाहिए और विश्वास रखना चाहिए कि पहले ईश्वर है फिर संसार। ईश्वर के प्रेम में भी एक पागलपन होता है। कहते हैं कि गौरांग का भी यही हाल था। वे भी प्रेम में इतने विभोर हो जाते थे कि सुध खो बैठते थे। तभी तो किसी भी वन को देखकर वृंदावन और समुद्र को देखकर यमुना समझ बैठते थे। ईश्वर के सच्चे प्रेम की एक बूंद भी अगर किसी को मिल जाए तो यही सच्चा अनुराग है। ऐसे अनुरागी को संसार पागल कहता है। संत कहते हैं, अगर हमें दीवाना ही होना है तो संसार की चीजों के लिए क्यों दीवाने हों? क्यों न ईश्वर के लिए दीवाने हो जाएं। प्रेम की पराकाष्ठा में दीवानापन प्रारंभ हो जाता है। यही दीवानापन ईश्वर के लिए पैदा हो जाए तो जीवन सफल हो जाता है। radha soami ji.